So hello and welcome you all I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत हम करेंगे NHPC लिमिटेड के साथ। NHPC लिमिटेड की अगर हम बात करें तो बिल्कुल NHPC में यहाँ पर इसके रिजल्ट्स जल्दी अनाउंस हो गए, प्लस यहाँ पर रिजल्ट से पहले ही इन्होंने डिविडेंड का अनाउंसमेंट भी कर दिया है। NHPC की अगर हम बात करें तो स्टॉक में आज गिरावट नजर आई, बिल्कुल एक सौ तीन रुपये बयालीस पैसे के लेवल पे ये शेयर जो है क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। एक रुपये तिरसठ पैसे तक के फॉल नजर आया है। मॉर्निंग से ही स्टॉक डाउन गया, क्योंकि यहाँ पर अगर देखिए मार्केट टोटली डाउन था और NHPC जो भी रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड, पावर सेक्टर से रिलेटेड शेयर्स हैं, उनमें मानसून के डेज़ में अगर आप देखोगे तो अपसाइड डाउन मोमेंटम होना यहाँ पर स्वाभाविक सी बात है, क्योंकि कई बड़े जो इनके प्रोजेक्ट्स हैं फ्लड्स के कारण यहाँ पर ठप पड़ जाते हैं। इनके काम में यहाँ पर अगर देखें काफ़ी हद तक डिस्टरबेंस देखने को हमें मिलता है, तो ऐसी चीज़ें नॉर्मल सी हैं। और यहाँ पर अगर देखें रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं और वो भी आगे देखेंगे, बट स्टॉक में आज मॉर्निंग से ही एक फॉल देखने को मिला। हालांकि रिकवरी इसने बताई, बट अगेन एक फॉल आया, फिर रिकवरी बताई, फिर अगेन एक फॉल आया। तो उसके बाद यहाँ पर अगर देखें साइडवेज ये शेयर नज़र आया था, पिछले पाँच दिनों में कंटिन्यू गिर रहा है। एक महीने की अगर बात करें तो स्टार्टिंग में काफ़ी अच्छी तेज़ी स्टॉक में नज़र आती है, फिर उसके बाद जो है साइडवेज एक स्लोली गिरावट जो है स्टॉक में देखने को मिली। यहाँ पर अगर हम बात करें तो बिल्कुल क्वार्टरली रिजल्ट्स इसके अनाउंस हो गए सात अगस्त 2024। यहाँ पर quarter one F Y twenty five के जो अर्निंग्स है यहाँ पर रिलीज़ होने वाली है, तो सात तारीख बिल्कुल याद रखना है, सात अगस्त नोट डाउन करके आप रख लो। और साथ ही अगर हम बात करें यहाँ पर डिविडेंड की तो बिल्कुल रिकॉर्ड डेट यहाँ पर फिक्स कर दी गई है। तो यहाँ पर डिविडेंड कितना होगा तो पहले वो चीज़ देख ले तो पचास रुपये पर इक्विटी शेयर का डिविडेंड जो है कंपनी की ओर से दिया जा रहा है। और रिकॉर्ड डेट की अगर हम बात करें तो बारह अगस्त, बारह अगस्त जो है, बारह अगस्त 2024 रिकॉर्ड डेट फिक्स कर दी गई है। बारह अगस्त से पहले आपको शेयर को बाय करना होगा, तभी आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। और NHPC अगर आप देखो एक बेहतरीन शेयर है, एक महीने में आप खुद देख सकते हो तेज़ी अगर स्टॉक में आती है तो एक, एक तरफा रहती है, फिर उसके बाद भले ही प्रॉफिट बुकिंग स्टॉक में देखने को में मिलती भी है। और वही अगर देखिए रिजल्ट से पहले तो बिल्कुल एक बड़े जंप आ सकते हैं, हाईली चांसेस है। और वही अगर हम देखें तो स्टॉक में जो वॉल्यूम है वॉल्यूम भी काफ़ी तगड़ा हमें नज़र आ रहा है स्टॉक में। अगर देखें तगड़ी खरीदारी यहाँ पर हो रही है और आगे भी अगर देखें उम्मीद है कि स्टॉक में ग्रोथ आएगी। आ, भले ही वन वीक में अगर आप देखो थोड़े माइनस रिटर्न्स यहाँ पर है, बट वन मंथ की बात करें, थ्री मंथ की बात करें तो काफ़ी हद तक ये पॉजिटिव नज़र आता है शेयर। और वही अगर हम बात कर रहे हैं तो इसके इनकम स्टेटमेंट्स की, तो सेल्स यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं जून 2023 के क्वार्टर के मुकाबले अगर देखें तो इस बार जो सेल्स है हम उम्मीद करेंगे कि सेल्स यहाँ पर बढ़ेगी, क्योंकि जून 2023 में यहाँ पर काफ़ी बेहतरीन सेल्स रही है, सेकंड हाईएस्ट सेल्स यहाँ पर हमें देखने को मिली और सितंबर 2023 में तो काफ़ी बड़ी सेल्स देखने को मिली थी हमें। हालांकि यहाँ पर अगर देखें पिछले कुछ डाटा जैसे मार्च 2023 की बात करें तो 2028 करोड़ के अराउंड सेल्स रही थी और मार्च 2024 में एक थोड़ी रेड्यूस हुई। अदर्स इनकम्स की बात करें तो अदर इनकम्स यहाँ पर काफ़ी हद तक नंबर तगड़े रहे हैं। टोटल इनकम की बात करें, टोटल इनकम में नंबर्स थोड़े इंक्रीज़ हुए हैं। टोटल एक्सपेंडिचर्स की बात करें तो उसमें थोड़ी बहुत गिरावट, हालांकि इबिप्टा जो है कंपनी का काफ़ी हद तक बढ़ा। और नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें, नेट प्रॉफिट भी यहाँ पर रिड्यूस होते हुए नजर आया है लास्ट क्वार्टर के मुकाबले इस क्वार्टर में। तो अभी जून क्वार्टर के क्या स्टेटमेंट्स रहते हैं वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो भी देखेंगे। बट बात करें अगर रेवेन्यू की तो रेवेन्यू आप देख सकते हो 2023 के मुकाबले 2024 में रेवेन्यू थोड़ा डाउन था। अभी के रेवेन्यू पर नज़र डालेंगे, अभी का रेवेन्यू क्या होता है। क्वार्टर वाइज भी यहाँ पर रेवेन्यू थोड़े डाउन नज़र हमें आए हैं, तो देखना होगा आगे क्या नंबर्स देखने को मिलते हैं। और बिल्कुल यहाँ पर हम लेवल्स की भी बात करेंगे कि स्टॉक में लेवल्स किस तरीके से काम कर रहे हैं, NHPC कैसा परफॉर्मेंस यहाँ पर कर रहा है और क्या परफॉर्मेंस इसकी आगे हमें देखने को मिल सकती है। तो लेवल्स को डिस्कस एक बार हम कर लेंगे। तो आ जाते हैं NHPC के ऊपर। तो NHPC का अगर आप देखो तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर स्टॉक बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें गिरावट बताता हुआ नज़र आ रहा है। ऊपर से जो रेजिस्टेंस लेवल की हमने बात की थी उसी पॉइंट से स्टॉक ने रेजिस्टेंस भी फेस किया। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें या फिर उससे बड़े टाइम फ्रेम पर देखें तो ऊपर की जो ये ट्रेड लाइन मैंने बनाई हुई है एक काफ़ी हद तक आईएमपी ट्रेड लाइन रही है, क्योंकि इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन से अगर आप देखोगे तो एक रेजिस्टेंस जो है यहाँ पर ये शेयर फेस करता हुआ नज़र आ रहा है। बिल्कुल यहाँ से गिरावट रही, यहाँ से गिरावट रही, फिर अगेन यहाँ से गिरावट रही, तो मल्टीपल टाइम यहाँ से जो है स्टॉक गिरा। और एक चीज़ें हमने पहले ही डिस्कस कर ली थी, क्योंकि हमें पहले ही इस चीज़ का अंदाज़ा हो गया था, क्योंकि पहले भी अगर आप देखो इस लेवल से हमें फॉल देखने को यहाँ पर मिले हैं। यहाँ पर से भी आ, शेयर जो है गिरता हुआ हमें दिखाई दिया है। इस पॉइंट के ऊपर भी आप ध्यान दो। और यही चीज़ अगर मैं आपको थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर भी बताऊँ तो थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर भी यही पॉइंट हमें देखने को मिल जाता है।
बिल्कुल आप देख सकते हो स्टॉक में जो है एक फॉल देखने को हमें मिला, बिल्कुल एक गिरावट हमें देखने को मिली। बट डाउन साइड की ओर से अगर आप देखो तो पहले भी स्टॉक में अगर आप देखोगे एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बना था और अभी भी अगर देखें तो कहीं ना कहीं एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल बन रहा है फाइव मिनट में। तो हो सकता है कि हाई प्रोबेबिलिटी है कि अपसाइड का ही हमें एक ब्रेकआउट मिले, क्योंकि डाउन साइड की ओर से एक तगड़े सपोर्ट भी है शेयर में और गैप फिलिंग भी ज़रूरी थी, तो गैप फिलिंग भी यहाँ पर काफ़ी हद तक इम्पोर्टेंट रही है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में डाउन साइड की ओर से तो एक सपोर्ट है, बिल्कुल आप इसके ऊपर ध्यान दो। और साथ ही अगर हम ऊपर की बात करें तो बिल्कुल कह सकते हो कि एक रेजिस्टेंस भी यहाँ पर हमें आ, देखने को मिल रहा है। तो इन अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते अगर आप देखो तो यहाँ पर एक बिल्कुल ये वाली ट्रेड लाइन भी बना रहा है, बिल्कुल एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न भी बन रहा है। इस ट्रेड लाइन को अगर हम मार्क करें तो बिल्कुल सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न है, प्लस एक असेंडिंग टाइप ट्रायंगल है। तो ब्रेकआउट यहाँ पर अगर मिलता है तो स्टॉक ऊपर जाएगा ही जाएगा। और जैसे मैंने आपको बताया कि 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर गैप पेंडिंग यहाँ पर पड़े थे। पहले अगर हम देखें तो बिल्कुल स्टॉक में एक ह्यूज गैप अप हुआ था। इस गैप अप के बाद गैप पेंडिंग पड़ा हुआ था, तो गैप भी ये स्टॉक जो है फील करता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ से कहीं ना कहीं पॉजिटिव जो चीज़ें हैं वो भी होती हुई स्टॉक में अगर देखो तो नज़र आ रही है। और डे वन के टाइम फ्रेम पर अगर मैं आपको बताऊँ तो डे वन के टाइम फ्रेम पर एक असेंडिंग टाइप ट्रायंगल जो है ऑलरेडी ये बन रहा है। और इस असेंडिंग टाइप ट्रायंगल में अगर आप देखोगे तो डाउन साइड की ओर से एक तगड़ा सपोर्ट देखने को हमें ऑलरेडी मिल जाता है। इस पर्टिकुलर रेंज पे अगर आप देखो मल्टीपल टाइम इसने सपोर्ट लिए है। ऊपर से अगर आप देखोगे एक रेजिस्टेंस भी है, तो इस अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते अगर ब्रेकआउट मिला तो स्टॉक में एक अच्छी तगड़ी रैली देखने को मिल सकती है। इस पॉइंट के ऊपर ध्यान रखो, क्योंकि यहाँ पर अगर आप पहले भी देखोगे यहाँ से तेज़ी रही, यहाँ से तेज़ी रही, फिर अगेन यहाँ से तेज़ी, फिर अगेन यहाँ से तेज़ी पॉसिबल है। तो वेट करेंगे आगे स्टॉक में क्या होता है। अभी बात करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टॉक की, S J V N limited. S J V N की अगर हम बात करें तो स्टॉक एक सौ चवालीस रुपये दस पैसे पे इसने क्लोजिंग दी। दो रुपये इकतालीस पैसे के राउंड अगर आप देखोगे तो शेयर में गिरावट नज़र आती है। और पाँच दिनों के टाइम फ्रेम पर भी अगर हम देखें तो स्टॉक बिल्कुल यहाँ पर हमें गिरता हुआ दिखाई दिया। और वही अगर हम बात करें एक महीने में तो स्टॉक ऊपर बढ़ा भी, फिर अगेन डाउन भी जाता हुआ हमें नजर आया। तो कई प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम जो है स्टॉक में हमें देखने को यहाँ पर मिले। एस जी वी एन की अगर हम बात करें तो 9 अगस्त 2024 इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स अनाउंस हो गए। बिल्कुल quarter one F Y twenty five के रिजल्ट्स 9 अगस्त को यहाँ पर आने वाले हैं, तो इसके ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। और इसके लेवल्स क्या कहते हैं तो वो भी हम एक बार चेकआउट कर लेंगे। तो पहले हम फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखें तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर आज की अगर हम बात करें तो स्टॉक में एक फॉल देखने को मिलता है। जैसा हमने NHPC में देखा वैसे ही लेवल्स यहाँ पर इसमें भी बने। बट इसी फॉल के साथ अगर आप देखो तो कल के लिए कुछ पॉजिटिव चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। जैसे ये वाली जो रेंज है आ, कल के लिए इम्पोर्टेंट रहेंगी। एक प्रॉपर सपोर्ट है डाउन साइड की ओर से।
और ऊपर से अगर आप देखोगे तो स्टॉक यहाँ पर अगर आप देखो बिल्कुल रेजिस्टेंस भी इसने फेस किया है। और ऊपर से अगर आप देखोगे तो बिल्कुल शेयर में यहाँ से गिरावट भी रही। तो इन अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते अगर आप देखोगे तो अगर ब्रेकआउट मिल जाता है तो स्टॉक में एक अच्छी रैली देखने को हमें मिल सकती है। एक अच्छे मोमेंटम्स जो है यहाँ से आ सकते हैं ईजी। ऊपर से ब्रेकडाउन यहाँ पर रहे बिल्कुल, और गैप भी यहाँ पर फील होगा, डरने वाली बात नहीं है। और वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर हम लेवल्स को डिस्कस करते हैं तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर बिल्कुल शेयर गिरावट यहाँ पर बता सकता है, क्योंकि डाउन साइड की ओर से एक सपोर्ट के बारे में मैंने डिस्कस किया था, उसी लेवल पे सपोर्ट लेने की ये शेयर जो है कोशिश कर रहा है, पूरी कोशिश यहाँ पर इसकी हो रही है। ये चीज़ अगर मैं आपको डे वन के टाइम फ्रेम पर बताऊंगा तो आपको ये पॉइंट जो है क्लियर हो जाएगा। मैं क्या कहना चाहता हूँ कि आप बड़े लेवल पे अगर आप देखो तो स्टॉक में एक असेंडिंग टाइप ट्रायंगल बन रहा है, तो सपोर्ट लेना ज़रूरी है। सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक में एक अच्छी बढ़त देखने को हमें मिल सकती है, तो वेट करेंगे। ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो इनका एनालिसिस करना, साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे।